दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Competition News में। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, UNIVERSITY परीक्षा से संबंधित हर जानकारी आपके अपने चैनल Competition News के माध्यम से आप लोगों को दी जाती है। दोस्तों इस समय की बड़ी खबर ब्रेकिंग न्यूज़ के विषय में आप लोगों से चर्चा करने वाले हैं। UNIVERSITY परीक्षा रद्द वाली जो याचिका है सुप्रीम कोर्ट से दोस्तों, उस पर एक बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है। जैसा कि दोस्तों आप लोगों को पता होगा, आज 14 अगस्त को UNIVERSITY परीक्षा को रद्द करने वाली जो याचिका है उस पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। तो जानकारी दोस्तों निकल करके सामने आ रही है। अब से थोड़ी ही देर बाद दोस्तों इस पर सुनवाई शुरू होने वाली है। और आप लोगों को बता दें, जो छात्रों की तरफ से जाने माने वकील दोस्तों सुप्रीम कोर्ट के अलख आलोक श्रीवास्तव जी अपना पक्ष रखेंगे और जो यूजीसी की तरफ से भारत के सॉलिसिटर जनरल दोस्तों तुषार मेहता जी यहाँ पे अपना पक्ष रखेंगे सरकार और यूजीसी की तरफ से। मैं आप लोगों को दोस्तों ये भी बता दूं, अभी लाइव लॉ के माध्यम से एक ट्वीट किया गया है जिसमें दोस्तों यहाँ पे खबर निकल करके सामने आ रही है, सुप्रीम कोर्ट में जो सुनवाई है आज सुनी जाएगी यूजीसी को लेके, और जो गाइडलाइंस जारी की गई थी 30 सितंबर तक एग्जाम कराने के लिए उसको चैलेंज किया गया है। और दोस्तों जो बड़ी खबर निकल करके सामने आ रही है कि यूजीसी ने जो अपना दोस्तों एफिडेविट है उसे यहाँ पे दाखिल कर दिया है और महाराष्ट्र और दिल्ली सरकार को यहाँ पे उसका विरोध किया गया है क्योंकि उन्होंने जो फाइनल ईयर के एग्जाम है उसको कैंसिल कर दिया था। तो यहाँ पे यूजीसी की तरफ से दोस्तों उसका अपोज किया गया है और कहा गया है कि ये जो महाराष्ट्र और दिल्ली सरकार का जो निर्णय है उसका यूजीसी विरोध करती है। और यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अलख आलोक श्रीवास्तव जी के द्वारा दोस्तों एक महत्वपूर्ण प्रूफ यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट में सबमिट किया गया है, जिसमें ये कहा गया है कि देश की और भी बहुत सारी एनआईटी हैं और आईआईटी हैं जिसमें फाइनल ईयर के जो एग्ज़ाम है उसको कैंसिल करवा करके सरकार ने ही जो बच्चे हैं उन्हें फाइनल ईयर की डिग्री भी प्रदान कर दी है। उनके पूर्व के जो परफॉर्मेंस है उनके बेसिस पे, यानी कि जो पिछले परफॉर्मेंस के बेसिस पे छात्रों को डिग्री भी प्रदान कर दी गई है। तो समानता के अधिकार के अंतर्गत जितने भी छात्र हैं UNIVERSITY में पढ़ने वाले, खासतौर से जो फाइनल ईयर के छात्र जिनकी परीक्षा होने वाली है, तो अलख आलोक श्रीवास्तव जी का बिल्कुल दोस्तों ये क्लियर कट बात है कि वो परीक्षा निरस्त करवाना चाहते हैं और दोस्तों जो छात्रों को डिग्री है बिना किसी इम्तिहान के दिलवाना चाहते हैं, यानी कि छात्रों को प्रमोट करने का यहाँ पे फेवर कर रहे हैं दोस्तों अलख आलोक श्रीवास्तव जी। वहीं यूजीसी और जो होम मिनिस्ट्री है उन्होंने दोस्तों यहाँ पे एक बात कही है, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर यानी कि एचएमओ इंडिया ने भी अपना एफिडेविट फिल कर दिया और उन्होंने ये कहा है कि हमने जो इंस्टीट्यूशन है उन्हें खोलने की इजाज़त दे दी है क्योंकि जो फाइनल ईयर के एग्ज़ाम है उसे कराने हैं। तो इसके लिए जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर है उन्होंने इंस्टीट्यूशन को खोलने की इजाज़त दे दी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं उन्होंने भी दोस्तों अपना एफिडेविट फिल कर दिया है। अब से थोड़ी ही देर बाद दोस्तों सुनवाई शुरू होने वाली है, तो देखना है आज किसकी जीत होगी। उम्मीद करते हैं दोस्तों आज की सुनवाई में जरूर कुछ ना कुछ जजमेंट निकल करके सामने आएगा और उम्मीद दोस्तों सभी को यही है और मुझे भी दोस्तों ये उम्मीद है कि छात्रों को न्याय जरूर मिलेगा।
और देखने वाली बात है कि आज फैसला रिजर्व होता है या नहीं होता है, जो भी दोस्तों अपडेट मिलेगी आप लोगों को सबसे पहले सबसे तेज हमारे चैनल Competition News के माध्यम से आप लोगों को जानकारी दी जाएगी। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि तैंतालीस मिनट पहले ही दोस्तों ये ट्वीट किया गया है। तो जो भी जानकारी दोस्तों मिलेगी आप लोगों को सबसे पहले जानकारी प्रोवाइड की जाएगी। फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही। वीडियो पूरी देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और जैसे ही दोस्तों कुछ अपडेट निकल करके सामने आती है आप लोगों के सामने फिर से हाजिर होऊंगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।